Hello guys, welcome to my channel motivational creator zone. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे computer graphics के बारे में, यानी computer graphics क्या होता है। इसके पहले वाले वीडियो में हम लोग देखे थे दोस्तों computer graphics के एप्लीकेशन। तो चलिए दोस्तों, आज हम लोग यूनिट टू की ओर बढ़ते हुए जैसा कि हम लोग देखते हैं computer graphics के अंदर डिस्प्ले डिवाइसेस के बारे में, यानी computer graphics को डिस्प्ले कैसे करवाया जाता है, इसके लिए कौन-कौन से डिस्प्ले का ज़रूरत पड़ता है। तो जैसा कि दोस्तों हम लोग जानते हैं कि डिस्प्ले डिवाइसेस क्या है, तो एक तरह का डिवाइस है जिसके थ्रू हम लोग किसी भी इमेज को या फिर किसी भी वीडियो को डिस्प्ले करवाते हैं। यानी कहने का मतलब है दोस्तों डिस्प्ले डिवाइसेस क्या है, तो डिस्प्ले डिवाइसेस दोस्तों एक तरह का आउटपुट डिवाइस होता है जिसके थ्रू हम लोग किसी भी किसी भी इंफॉर्मेशन को विजुअल या फिर टेक्टाइल फॉर्म में रिप्रेजेंट करवाने का काम करते हैं। जैसा कि यहाँ पे इस ट्यूटोरियल में आप लोग देख पा रहे होंगे डिस्प्ले डिवाइसेस के अंदर दोस्तों डिस्प्ले डिवाइसेस क्या है, तो देख रहे हैं display devices is an output devices for presentation of information in visual और टेक्टाइल फॉर्म। कहने का मतलब है कि डिस्प्ले डिवाइसेस एक तरह का आउटपुट डिवाइस है जो क्या करता है, तो किसी भी इंफॉर्मेशन को विजुअल या फिर टेक्टाइल फॉर्मेट में रिप्रेजेंट करवाने का काम करता है। That means उसको दिखाने का काम करता है, चाहे वह किसी तरह का वीडियो हो या फिर किसी तरह का फोटोज हो, सारे को वो एक टेक्सटाइल फॉर्मेट में, कहने का मतलब है कि एक ग्रिड फॉर्मेट में, एक लाइन फॉर्मेट में या फिर एक विजुअल फॉर्मेट में जिसको सिर्फ एज्यूम किया जा सकता है उसको हम लोग टच नहीं कर सकते हैं। तो एक विजुअल फॉर्मेट में या फिर एक टेक्टाइल फॉर्मेट में किसी भी इंफॉर्मेशन को, चाहे वो पिक्चर इंफॉर्मेशन हो, चाहे वो वीडियोज इंफॉर्मेशन हो या फिर टेक्स्ट इंफॉर्मेशन हो, किसी भी तरह के इंफॉर्मेशन को रिप्रेजेंट करवाने का काम करता है कौन, तो डिस्प्ले डिवाइसेस। इसीलिए डिस्प्ले डिवाइसेस को हम लोग आउटपुट डिवाइसेस भी बोलते हैं। अब दोस्तों चलिए देखते हैं हम लोग आगे की ओर कि डिस्प्ले डिवाइसेस कितने तरह के होते हैं। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं दोस्तों कि डिस्प्ले डिवाइसेस बहुत तरह के होते हैं, जिसमें से ये पांच तरह छः तरह के डिस्प्ले डिवाइसेस हम लोग देखेंगे, जिसमें से सबसे फर्स्ट डिस्प्ले डिवाइसेस के रूप में हम लोग देख पा रहे हैं CRT display, जिसका मतलब होता है दोस्तों कैथोड रे ट्यूब डिस्प्ले। कहने का मतलब है C R T, C for cathode, R for ray and T for tube, इसीलिए इसका पूरा नाम होता है दोस्तों cathode ray tube. Next display devices आता है दोस्तों रैंडम स्कैन डिस्प्ले और एक और डिस्प्ले आता है नेक्स्ट में, जिसको हम लोग बोलते हैं दोस्तों रास्टर स्कैन डिस्प्ले। और थर्ड फोर नंबर डिस्प्ले में हम लोग पढ़ेंगे दोस्तों कलर CRT display, यानी colour cathode ray tube display क्या होता है इसके बारे में हम लोग जानेंगे। नेक्स्ट डिस्प्ले हम लोग जानेंगे प्लाज्मा पैनल डिस्प्ले, और एक और डिस्प्ले के बारे में जानेंगे दोस्तों हम लोग एलसीडी पैनल डिस्प्ले, जिसका मतलब होता है लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। तो ये छह तरह के डिस्प्ले के रूप डिस्प्ले हम लोग जानेंगे कि आउटपुट डिवाइसेस के रूप में ये छह तरह का डिस्प्ले कैसे यूज किया जाता है, ये छह तरह का डिस्प्ले क्या होता है। सब सभी डिस्प्ले को हम लोग बारी बारी से देखेंगे दोस्तों। चलिए सबसे पहले हम लोग देखते हैं आज CRT display यानी कैथोड रे ट्यूब डिस्प्ले क्या होता है। तो चलिए बिना वीडियो को स्टॉप किए हुए हम आप लोग को ले चलते हैं आज CRT display की ओर, कैथोड रे ट्यूब डिस्प्ले की ओर। दोस्तों अभी तक आप लोग मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्द से जल्द मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जितने भी टेक्निकल वीडियोज मैं अपलोड करूँ आप तक जल्द से जल्द पहुँच पाए। तो चलिए दोस्तों हम लोग देखते हैं आज CRT display यानी कैथोड रे ट्यूब डिस्प्ले के बारे में। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं दोस्तों कि कैथोड रे ट्यूब डिस्प्ले एक तरह का डिस्प्ले होता है जो कि कंप्यूटर मॉनिटर या फिर टेलीविज़न के अंदर यूज किया जाता है। इसके अंदर जो भी इंफॉर्मेशन फॉर्मेट होता है, इंफॉर्मेशन जो भी इंफॉर्मेशन का फॉर्मेशन होता है, कहने का मतलब है जो भी इंफॉर्मेशन रिप्रेजेंट होता है, जो भी इंफॉर्मेशन डिस्प्ले होता है इस डिस्प्ले पे, वो बाय फायरिंग इलेक्ट्रॉन्स होता है दोस्तों। That means एक इलेक्ट्रॉन जब किसी फास्फोरस प्लेट पे जाकर के फायरिंग करता है, उस पे हीट करता है, तो उससे फास्फोरस प्लेट जो होता है वो काफ़ी ग्लो करने लगता है, चमकने लगता है, और जिसकी वजह से हम किसी भी पिक्चर को देख पाते हैं, किसी भी टेक्स्ट फॉर्मेट को देख पाते हैं। तो चलिए दोस्तों हम लोग देखते हैं कि CRT display के अंदर इलेक्ट्रॉन गन कैसे काम करता है। तो जैसा कि हम लोग देख पा रहे हैं इस वीडियो में, इस ट्यूटोरियल में, it is a technology used in traditional computer monitors and televisions. कहने का मतलब है दोस्तों कि ये एक तरह का टेक्नोलॉजी है जो किसी भी ट्रेडिशनल कंप्यूटर मॉनिटर्स या फिर टेलीविजन्स में यूज किया जाता है। लेकिन ये काम कैसे करता है, इसके अंदर इमेज कैसे डिस्प्ले होता है, तो अभी हम आप लोग को बताएँ कि इलेक्ट्रॉन को फायर करने से, यानी जब फास्फोरस कोटेड डिस्प्ले पे यानी फास्फोरस पे जब जा करके इलेक्ट्रॉन हीट करता है तो उसे फास्फोरस इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं वो ग्लो करने लगते हैं और जिसकी वजह से हमारा इमेज का फॉर्मेशन हो जाता है। तो चलिए दोस्तों हम लोग देखते हैं कि the image on CRT display is created by firing electrons from the back of the tube of phosphorus located towards the front of the screen. कहने का मतलब है दोस्तों कि किसी भी CRT display पे इमेज का क्रिएशन कैसे होता है, तो यहाँ पे हम लोग देख पा रहे हैं the image on CRT display is created by firing electrons. कहने का मतलब है इमेज जो होता है वो CRT display के अंदर इलेक्ट्रॉन को फायर करने से क्रिएट होता है। लेकिन फायर कहाँ से होगा, तो from the back of the tube of phosphorus located towards the front of the screen. कहने का मतलब है दोस्तों कि जहाँ पे फास्फोरस लगा होता है, यानी फास्फोरस जहाँ पे लोकेटेड होता है, उसके बैक से एक ट्यूब के थ्रू फास्फोरस पे इलेक्ट्रॉन को हीट करवाया जाता है, फायर करवाया जाता है, जिसकी वजह से फास्फोरस इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं वो पूरी तरह से ग्लो करने लगते हैं और हमारा पिक्चर का फॉर्मेशन हो जाता है। चलिए दोस्तों सेकंड पैराग्राफ की ओर हम लोग चलते हैं। जैसा कि सेकंड पैराग्राफ में भी आप लोग देख पा रहे होंगे कि when the electron when the electron hits the phosphorus when light up and projected on a screen. कहने का मतलब है दोस्तों कि जैसे ही फास्फोरस इलेक्ट्रॉन जो होता है वो पूरी तरह से हीट होता है, यानी इलेक्ट्रॉन जो होता है जब हीट होता है, यानी हीट करने के बाद जैसे ही उस पर फायर होता है, that means उस पर एक चोट पहुंचाया जाता है, एक धक्का दिया जाता है, तो उस केस में फास्फोरस इलेक्ट्रॉन जो होते हैं, यानी फास्फोरस जो होते हैं दोस्तों, वो पूरी तरह से लाइट अप हो जाता है, यानी ग्लो करने लगता है और स्क्रीन पे जा कर के डायरेक्ट प्रोजेक्ट कर दी करने लगता है, जिसकी वजह से हम लोग किसी भी इमेज को या फिर टेक्स्ट इंफॉर्मेशन को देख पाते हैं। चलिए दोस्तों आगे की ओर हम लोग चलते हैं, जिसमें हम लोग देख पा रहे हैं generally it produces red, blue and green light on the screen. कहने का मतलब है दोस्तों कि ये जो होता है वो जनरली रेड, ब्लू और ग्रीन ये तीन तरह के लाइट को इमिट करता है स्क्रीन पर, मतलब ये तीन तरह के लाइट को फॉर्म करता है स्क्रीन पर, जिसकी वजह से हम लोग सारे पिक्चर्स देख पाते हैं। इसीलिए दोस्तों इसको हम लोग आर जी बी डिस्प्ले भी बोलते हैं, दैट मीन्स रेड, ब्लू और ग्रीन डिस्प्ले भी इसको बोलते हैं, क्योंकि इसमें हम लोग जनरली तीन तरह के लाइट का फॉर्मेशन कर पाते हैं, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं red light, blue light and green light. ये तीन तरह के लाइट को हम लोग एक स्क्रीन के ऊपर फोकस करवा पाते हैं। चलिए दोस्तों अब हम लोग देखते हैं कि आखिर कैसे इसका कंस्ट्रक्शन होता है, कैसे ये काम करता है। तो जैसा कि आप लोग इस डायग्राम में यहाँ पे देख पा रहे हैं दोस्तों कि यहाँ पे एक डायग्राम बना हुआ है, जिसमें एक यहाँ पे देख रहे हैं कि पीछे साइड में यहाँ पे ये सेक्शन जो देख पा रहे होंगे दोस्तों, जहाँ पे मैं लाइन खींच रहा हूँ, ये सेक्शन जो है दोस्तों ये जो होता है वो कनेक्टर पिन होता है। कनेक्टर पिन कहने का मतलब है कि ये डिस्प्ले डिवाइसेस जो होगा वो जा करके इलेक्ट्रिकल सॉकेट में अटैच होगा, जिसकी वजह से इसमें इलेक्ट्रॉन का सप्लाई चालू हो जाएगा। और ये इलेक्ट्रिकल सॉरी ये कनेक्टर पिन को मैनेज करने के लिए यहाँ पे दोस्तों एक बेस क्लास हम लोग लगाते हैं, एक बेस लगाते हैं। बेस का कहने का मतलब होता है दोस्तों एक सपोर्ट, ताकि ये जो है डायरेक्ट इससे कनेक्टेड ना हो और इसमें डायरेक्ट इस डिवाइस में करंट सप्लाई ना करने लगे, जिसके इस प्रॉब्लम से बचने के लिए यहाँ पे हम लोग एक बेस लगाते हैं, एक सपोर्ट लगाते हैं। इसके बाद जैसा कि हम लोग देख रहे हैं दोस्तों इसके कंस्ट्रक्शन में यहाँ पे ये सेक्शन एक छोटा सा बॉक्स जैसा दिख रहा है दोस्तों, जिसमें इलेक्ट्रॉन जो होता है वो स्टोर होता है, इसीलिए इसको हम लोग पूरा को बोलते हैं दोस्तों क्या, इलेक्ट्रॉन गन। तो ये देखें दोस्तों कि एक सबसे पहले एक कनेक्टर पिन लगाया जाता है, उसके बाद कनेक्टर पिन से डायरेक्ट सप्लाई ना होने लगे इलेक्ट्रॉन, इस प्रॉब्लम से बचने के लिए दोस्तों एक बेस लगाया जाता है। और इस बेस को लगाया क्यों जाता है, ताकि डायरेक्ट सिस्टम में इलेक्ट्रॉन जो हो फ्लो करने ना लगे, करंट फ्लो ना करने लगे। अब इसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख रहे हैं कि एक डब्बा जैसा रेक्टेंगुलर शेप का कुछ बना हुआ है, जिसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स स्टोर होता है दोस्तों। और इस रेक्टेंगुलर शेप का जो बना हुआ है डब्बा, उसको हम लोग बोलते हैं दोस्तों क्या, तो इलेक्ट्रॉन गन। ठीक है दोस्तों, तो ये हम लोग देखें अभी तक क्या कि एक डिस्प्ले डिवाइसेस के अंदर कनेक्टर पिन होता है, बेस होता है, इलेक्ट्रॉन गन होता है। उसके बाद दोस्तों अब वोल्टेज को कंट्रोल करने के लिए, यानी सिस्टम में ज़्यादा वोल्टेज ना हो, कम वोल्टेज ना हो, इस वोल्टेज को कंट्रोल करने के लिए यहाँ पे एक और लगाया जाता है दोस्तों कंट्रोल ग्रिड वोल्टेज, जो कि क्या करता है, सिस्टम के अंदर वोल्टेज को कंट्रोल करने का काम करता है। इसीलिए इसको हम लोग बोलते हैं दोस्तों क्या, कंट्रोल ग्रिड वोल्टेज। तो ये देखें दोस्तों कि हम यहाँ पे एक कंट्रोल ग्रिड वोल्टेज का भी यूज ज़रूरी होता है, क्योंकि कंट्रोल वोल्टेज ग्रिड का यूज नहीं करेंगे तो हो सकता है कि ज़्यादा अमाउंट में इलेक्ट्रॉन सप्लाई हो जाए, जिसकी वजह से हमारा डिस्प्ले जो है वो जल जाए या फिर ख़राब हो जाए, यानी किसी भी तरह का उसमें हानि पहुंच सकता है। इसके बाद दोस्तों चलिए अब हम लोग देखते हैं इमिट कैसे होता है, यानी इलेक्ट्रॉन जो होता है वो कैसे जाकर के फास्फोरस प्लेट पे हीट करता है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे जैसा कि हम लोग देख पा रहे हैं इस रेक्टेंगुलर शेप में कि एक तरह का फोकसिंग सिस्टम है, यानी फोकसिंग सिस्टम क्या करेगा कि इधर से जाने वाले इलेक्ट्रॉन को क्या करवाएगा, तो इस तरह से फोकस करवाएगा डायरेक्ट डिस्प्ले पे, यानी डायरेक्ट फास्फोरस प्लेट पे इसको ले जाकर के हीट करवाएगा। और हीट करवाने की वजह से यहाँ पे लगे हुए फास्फोरस जो होंगे दोस्तों, यानी यहाँ पे जो फास्फोरस काम करेगा, यहाँ पे लगे हुए फास्फोरस जो काम करेगा दोस्तों वो क्या करेगा, डायरेक्ट ग्लो करने लगेगा दोस्तों, यानी जैसे ही ये पूरी तरह से हीट होगा। यहाँ पे हम लोग देख पा रहे हैं इस पिक्चर्स के अंदर कि सबसे फ्रंट प्लेट जो है दोस्तों उस पर हम लोग देख पा रहे हैं कि लिखा हुआ है क्या, ग्रीन फास्फोरस। तो ग्रीन फास्फोरस लिखा हुआ है दोस्तों। अब चलिए हम लोग देखते हैं दोस्तों इस ग्रीन फास्फोरस के अंदर कि कैसे ये प्लेट जो होता है वो डिफ्लेक्ट करता है, यानी कैसे ग्लो करने लगता है। हाँ तो दोस्तों चलिए देखते हैं हम लोग कि कैसे हीट करता है। तो जैसा कि हम लोग देखें कि यहाँ पे एक रेक्टेंगुलर शेप में लगा हुआ है क्या, तो एक फोकसिंग सिस्टम लगा हुआ है। ये फोकसिंग सिस्टम क्या करता है, यहाँ पे इस तरह से इलेक्ट्रॉन को डायरेक्ट हीट करता है, यानी इलेक्ट्रॉन को डायरेक्ट फास्फोरस प्लेट के पास ट्रांसफ़र करता है, जिसके थ्रू हम लोग किसी भी पिक्चर्स को देख पाते हैं। यानी जैसे ही यहाँ से इलेक्ट्रॉन हीट करता है दोस्तों, तो इलेक्ट्रॉन हीट करने के बाद फास्फोरस प्लेट जो होता है वो पूरी तरह से ग्लो करने। हाँ तो चलिए दोस्तों आगे की ओर हम लोग चलते हैं। जैसा कि हम लोग देखें कि यहाँ पे रेक्टेंगुलर शेप के में एक फोकसिंग सिस्टम लगा हुआ होता है, जो कि इस इलेक्ट्रॉन गन को यानी पीछे से बैक साइड से आने वाले इलेक्ट्रॉन को डायरेक्ट ये फास्फोरस प्लेट पे उसको इमिट करवा देता है, यानी डायरेक्ट फास्फोरस प्लेट पे उसको हीट करवा देता है, जिसकी वजह से लगे हुए यहाँ पे जितने भी फास्फोरस होते हैं वो सब हीटिंग की वजह से ग्लो करने लगते हैं। और ग्लो करने की वजह से हम यहाँ पे इस सेक्शन पे यानी ये डिस्प्ले सेक्शन पे किसी भी तरह के डायग्राम को या फिर टेक्स्ट फॉर्मेट को देख पाते हैं। चलिए दोस्तों नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कि यहाँ पे दो तरह का प्लेट लगा हुआ है, जिसको एक प्लेट को हम लोग बोलते हैं दोस्तों बाई डिफ्लेक्शन प्लेट और दूसरे प्लेट को हम लोग बोलते हैं एक्स डिफ्लेक्शन प्लेट। जो करता क्या है, एक बाई डिफ्लेक्शन प्लेट जो है दोस्तों वो करता क्या है कि बाई डायरेक्शन में डायरेक्ट इस तरह से लाइट इमिट ना हो जाए, इसको मैनेज करने के लिए यानी इधर से आने वाले लाइट को डायरेक्ट यहाँ तक एक सीक्वेंस में भेजने के लिए दोस्तों यूज किया जाता है यहाँ पे बाई डिफ्लेक्शन प्लेट का। और डायरेक्ट इधर इधर से पास होने वाले इलेक्ट्रॉन को एक्स डायरेक्शन में सही तरीके से एक सीक्वेंस में भेजने के लिए दोस्तों यूज किया जाता है यहाँ पे क्या, एक्स डिफ्लेक्शन प्लेट का, ताकि एक्स डायरेक्शन में वो एक सीक्वेंस में डायरेक्ट जा करके फास्फोरस प्लेट पे हिट कर जाए, इधर उधर हिट ना करे। तो इस तरह से हम लोग देखें कंस्ट्रक्शन में दोस्तों कि CRT display के कंस्ट्रक्शन में क्या होता है। तो सबसे पहला जो होता है जिसको हम लोग बोलते हैं कनेक्टर पिन, जो कि इलेक्ट्रिकल सॉकेट के लिए यूज किया जाता है, और डायरेक्ट इलेक्ट्रिकल सॉकेट से इलेक्ट्रिक जो है वो डायरेक्ट इस डिवाइसेस में ना पहुंच जाए, इस प्रॉब्लम से बचने के लिए हम लोग यहाँ पे एक बेस भी यूज करते हैं दोस्तों। नहीं तो बेस यूज करते हैं और इसके बाद इलेक्ट्रॉन को स्टोर करवाने के लिए हम लोग जैसा कि यहाँ पे देख पा रहे हैं एक रेक्टेंगुलर शेप में कि इलेक्ट्रॉन गन का भी यूज करते हैं, जिसके अंदर इलेक्ट्रॉन स्टोर होता है दोस्तों। वहाँ से निकल करके इलेक्ट्रॉन डायरेक्ट जो होता है वो फास्फोरस प्लेट पे हिट करता है। इसके बाद हम लोग देख रहे हैं कि आप वोल्टेज को कंट्रोल करने के लिए वोल्टेज ग्रिड का यूज करते हैं। फोकस करवाने के लिए डायरेक्ट फास्फोरस प्लेट पे एक फोकसिंग सिस्टम का यूज करते हैं और इससे निकलने वाले जो रे होंगे इसको एक्स एंड वाई डायरेक्शन में मैनेज करने के लिए सबसे पहला बाई डिफ्लेक्शन प्लेट और दूसरा एक एक्स डिफ्लेक्शन प्लेट यूज करते हैं, ताकि इससे निकलने वाले जो भी जो रे होंगे, जो भी इलेक्ट्रॉन होंगे, वो एक सीक्वेंस वे में जा कर के इस डिस्प्ले पे हीट करेंगे। तो इस तरह से हम लोग देख, देखें दोस्तों इसमें क्या कि कैसे इसका कंस्ट्रक्शन होता है, कैसे ये काम करता है डायग्राम के हेल्प से। तो ये था दोस्तों हमारा क्या कैथोड रे ट्यूब डिस्प्ले। अब हम लोग देखते हैं इसके अंदर थोड़ा सा लैंग्वेज में कनेक्टर पिन क्या होता है, बेस क्या होता है, इलेक्ट्रॉन गन क्या होता है, कंट्रोल ग्रिड वोल्टेज क्या होता है, एक्स और वाई डिफ्लेक्शन प्लेट क्या होता है। तो चलिए दोस्तों हम लोग देखते हैं सबसे पहले इलेक्ट्रॉन गन क्या होता है। तो जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे इलेक्ट्रॉन गन के अंदर, जिसमें हम लोग देख पा रहे हैं क्या, it consist a series of element primarily a heating filament and a cathode. कहने का मतलब है दोस्तों कि इलेक्ट्रॉन गन क्या होता है, तो इलेक्ट्रॉन गन एक तरह का सीरीज होता है जो क्या करता है, किसी भी एलिमेंट को प्राइमरी वे में हीट करवाने का काम करता है, चाहे वो फिलामेंट हो या फिर किसी भी तरह का कैथोड रे हो। यानी कहने का मतलब है चाहे वो इलेक्ट्रॉन हो या फिर किसी भी तरह का इलेक्ट्रॉन से रिलेटेड किसी भी तरह का डिवाइसेस हो जिसको हम लोग बोलते हैं फिलामेंट। तो इस तरह से हम लोग देखें क्या कि इलेक्ट्रॉन गन जो होता है वो क्या होता है, एक सीरीज होता है। किसका सीरीज होता है, तो एक एलिमेंट का सीरीज होता है जिसके अंदर किसी भी फिलामेंट को हीट करवाया जाता है या फिर किसी भी कैथोड रे को हीट करवाया जाता है। किस वे में, तो एक प्राइमरी वे में। चलिए दोस्तों आगे हम लोग देखते हैं, जैसा कि देख पा रहे हैं it creates a source of electrons which are focused into a narrow beam directed at the face of CRT। कहने का मतलब है दोस्तों कि ये जो होता है वो क्या क्रिएट करता है, तो इलेक्ट्रॉन के लिए एक सोर्स क्रिएट करने का काम करता है। सोर्स क्रिएट करने का काम मतलब एक सोर्स बनाता है जहां से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो डायरेक्ट एक नैरो बीम में, एक स्ट्रेट बीम में, एक सीक्वेंस में जा, जा करके डायरेक्ट CRT के डिस्प्ले पे फोकस कर देते हैं। तो ये था दोस्तों हमारा इलेक्ट्रॉन गन, जिसके अंदर हम लोग देखें कि एक एलिमेंट को एक सीरीज में हीट किया जाता है, चाहे वो कैथोड रे हो, चाहे वो किसी तरह का फिलामेंट हो फिलामेंट हो, या फिर ये क्या करता है, एक सोर्स क्रिएट करता है जिसके तहत जो भी निकलने वाले फोकस होते हैं वो डायरेक्ट नैरो बीम में जा करके और CRT display के फेस पे डायरेक्टेड हीट कर देते हैं। तो ये था दोस्तों हमारा क्या इलेक्ट्रॉन गन। चलिए अब हम लोग देखते हैं कंट्रोल इलेक्ट्रोड क्या होता है दोस्तों, जिसको हम लोग बोल रहे थे कंट्रोल्ड कंट्रोल वोल्टेज ग्रिड। कहने का मतलब है कि ये कंट्रोल कैसे करता है वोल्टेज को, तो ये जनरली क्या करता है, तो सिस्टम के अंदर पास होने वाले वोल्टेज को ऑन और ऑफ करने का काम करता है कि कब किस रे को डिस्प्ले करवाना है, यानी जैसा इनपुट आएगा वैसा ही डिस्प्ले करवाना है। मतलब जैसे मान लिया जाए कि हमको आर लिखना हो इस तरह से, तो इस आर के अंदर यूज होने वाले जितने इलेक्ट्रॉन्स हैं वो सबको हीट करेगा और बाकी सबको ये ऑफ रखेगा। तो इसमें हम लोग जैसा कि देख पा रहे हैं दोस्तों, it is used to turn the electron beam on and off. कहने का मतलब है कि ये यूज किस लिए किया जाता है, तो इलेक्ट्रॉन बीम को ऑन और ऑफ करने के लिए यूज किया जाता है कि किस केस में इलेक्ट्रॉन को ऑन रखना है और किस केस में उसको ऑफ रखना है। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं दोस्तों फोकसिंग सिस्टम। फोकसिंग सिस्टम क्या करता है, तो फोकसिंग सिस्टम के अंदर हम लोग देख रहे हैं दोस्तों, जैसा कि focusing system it is used, यहाँ पे ध्यान देंगे, it is used to create clear picture by focusing the electrons into a narrow beam. यानी फोकसिंग सिस्टम का यूज क्यों किया जाता है, ताकि डायग्राम जो हो, यानी पिक्चर्स जो हो, या फिर वीडियो हो, या फिर टेक्स्ट इंफॉर्मेशन हो, वो पूरी तरह से क्लियरिटी के साथ दिखे। इसके लिए फोकसिंग सिस्टम का यूज किया जाता है ताकि निकलने वाले जो इलेक्ट्रॉन है वो एक सीक्वेंस वे में जैसा ज़रूरत हो, यानी इनपुट के अनुसार से जा करके और CRT display के फेस पे हीट करेंगे, यानी फोकस करेंगे। तो यानी फोकसिंग सिस्टम का यूज क्या है दोस्तों, तो हम लोग जाने क्या कि ये जो होता है वो किसी भी डायग्राम को एक क्लियरिटी के साथ फोकस करवाने के लिए यूज किया जाता है। कैसे, तो नैरो बीम में, यानी इलेक्ट्रॉन जो होता है उसको नैरो बीम में डायरेक्ट CRT display पे ज़रूरत के अनुसार से फोकस करवा दिया जाता है, जिसके तरह जिसकी वजह से हम लोग किसी भी पिक्चर्स को या फिर किसी भी टेक्स्ट इंफॉर्मेशन को देख पाते हैं। अब देखते हैं दोस्तों हम लोग डिफ्लेक्शन योक, जिसके अंदर हम लोग दो तरह के डिस्प्ले, दो तरह के डिफ्लेक्शन योक देखें, एक्स डिफ्लेक्शन प्लेट और वाई डिफ्लेक्शन प्लेट। तो चलिए दोस्तों हम लोग देखते हैं डिफ्लेक्शन योक के अंदर क्या होता है। तो जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पे डिफ्लेक्शन योक के अंदर it is used to control the direction of the electron beam, यानी ये किसके लिए यूज किया जाता है, तो इलेक्ट्रॉन बीम के डायरेक्शन को कंट्रोल करने के लिए डिफ्लेक्शन योक यूज किया जाता है, जिसमें यूज हम लोग करते हैं एक्स डिफ्लेक्शन प्लेट और दूसरा एक बाई डिफ्लेक्शन प्लेट। ये दोनों एक्स और बाई डिफ्लेक्शन प्लेट की वजह से दोस्तों किसी भी तरह का इलेक्ट्रॉन जो होता है वो इलेक्ट्रॉन बीम का डायरेक्शन जो होता है वो पूरी तरह से कंट्रोल कर लिया जाता है। अब नेक्स्ट हम लोग देखते हैं दोस्तों फास्फोरस कोटेड स्क्रीन, यानी फास्फोरस कोटेड स्क्रीन क्या होता है। तो फास्फोरस कोटेड स्क्रीन कुछ नहीं होता है, बस एक तरह का स्क्रीन होता है जिसके ऊपर फास्फोरस का लेप लगा दिया जाता है और जैसे ही उस पर इलेक्ट्रॉन का हीटिंग होता है तो वो फास्फोरस ग्लो करने लगता है हाई एनर्जी इलेक्ट्रॉन बीम के साथ। यानी हाई एनर्जी के साथ जब वो ग्लो करने लगता है तब क्या होता है, इमेज जो होता है वो फॉर्मेट हो जाता है, यानी पिक्चर्स जो होता है वो दिखने लगता है। तो चलिए दोस्तों हम लोग देखते हैं कि क्या कि फास्फोरस कोटेड स्क्रीन जो होता है दोस्तों वो क्या करता है कि ग्लो करता है, लेकिन कैसे ग्लो करता है तो यहाँ पे जैसा कि हम लोग देख पा रहे हैं when high energy electron beam hits them, यानी हाई एनर्जेटिक इलेक्ट्रॉन बीम जो होते हैं वो फास्फोरस पे जा करके, फास्फोरस डॉट पे जा करके जैसे ही हीट करते हैं तो हीट करने की वजह से फास्फोरस जो होता है वो पूरी तरह से ग्लो करने लगता है और ग्लो करने की वजह से हमारा पिक्चर डिस्प्ले हो पाता है। तो चलिए दोस्तों हम लोग देखते हैं फास्फोरस कोटेड स्क्रीन के अंदर। तो जैसा कि देख पा रहे हैं the front surface of every CRT is coated with phosphorus. यहाँ पे हम लोग अभी देखें कि किसी भी CRT display का जो फ्रंट फेसेस होता है, यानी फ्रंट सरफेस जो होता है वो फास्फोरस के द्वारा, यानी फास्फोरस का एक लेप लगा दिया जाता है उस पर, या फिर फास्फोरस के साथ उसको कोटेड कर दिया जाता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं दोस्तों क्यों किया जाता है फास्फोरस से ही, दूसरा लेड से भी तो किया जा सकता था या फिर किसी एल्यूमिनियम का लेप भी लगाया जा सकता था, लेकिन फास्फोरस से ही क्यों किया जाता है चलिए हम लोग देखते हैं। तो इसका रीजन है दोस्तों, क्योंकि फास्फोरस जो होता है वो हाई एनर्जेटिक इलेक्ट्रॉन बीम से हीट होने के बाद ग्लो करने लगता है, जिसकी वजह से phosphorus coated screen sorry CRT display के फ्रंट फेस को फास्फोरस से ही कोटेड किया जाता है, ताकि उस पर जैसे ही हाई एनर्जी इलेक्ट्रॉन बीम आकर के हीट करे तो उसके साथ वो फास्फोरस जो है वो पूरी तरह से ग्लो करने लगे। तो इस तरह से हम लोग देखें कि दोस्तों आज के इस वीडियो में CRT display के बारे में, यानी CRT display क्या है, उसके लिए क्या-क्या यूज किए जाते हैं और उसके अंदर कौन-कौन से पार्ट होते हैं। अभी तक दोस्तों आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से जल्दी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि जितने भी तरह के टेक्निकल वीडियोज मैं अपलोड करूं वो आप सब तक जल्द से जल्द पहुंच पाए। यदि इस वीडियो में किसी को किन्हीं तरह का प्रॉब्लम है दोस्तों, समझने में दिक्कत हो या फिर और भी किसी तरह का क्वेश्चन एराइज करना हो तो मेरे कमेंट बॉक्स में आकर के ज़रूर लिखें। और आज तक के लिए इस वीडियो में इतना ही, फिर हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में computer graphics के साथ। धन्यवाद।